जय माता रानी दोस्तों, कैसे हो आप सभी? आशा करती हूँ आप सब माता रानी की कृपा से कुशल मंगल होंगे। तो कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिख दीजिए। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको नवरात्रों के नौ दिन में हमें किस किस रंग के कपड़े पहनने हैं वो आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। तो देखिए, नवरात्र के जो नौ दिन होते हैं वो हमारे नौ ग्रह के वो प्रतीक होते हैं और जो रंग होते हैं वो हमारे जीवन को बहुत ज़्यादा प्रभावित करते हैं। तो ये नवरात्रि के जो नौ दिन हैं इसमें हमें अलग अलग रंग के वस्त्र पहनने चाहिए। अगर एग्जैक्टली वो कलर आपको नहीं मिल पा रहे हैं तो कोई बात नहीं, उनसे मिलते जुलते कलर आप पहन लीजिए। और अगर आप साड़ी पहनते हैं तो साड़ी पहनिए और अगर आप सूट पहनते हैं तो सूट पहनिए। इसकी तैयारी आपको नवरात्रों से पहले ही कर लेनी चाहिए। अपने जो नौ रंग की साड़ियाँ हैं या फिर सूट हैं या फिर कोई ड्रेस है उसे आप पहले ही निकाल करके अलग करके रख लीजिए। यदि आप उसके साथ कोई मैचिंग ज्वेलरी पहनती हैं तो आप उन्हें भी पहन सकते हैं। यदि आपकी जो साड़ियाँ हैं एक एक बार पहनी हुई रखी हुई हैं तो आप उन्हें ड्राई क्लीन करा लीजिए या फिर खुद आप धुल लीजिए, जैसे भी हो वैसे आप कर लीजिए, क्योंकि हमें नवरात्रों की पूजा में बहुत ज़्यादा शुद्धता का ध्यान रखना चाहिए, शुद्ध कपड़े हमें पहनने चाहिए, ठीक है। और ऐसा नहीं है कि एग्जैक्टली वही कलर पहनेंगे, यदि आप उसमें थोड़ा बहुत कलर वो भी है जो आप चाहते हैं तो भी काम चल जाएगा। और ये भी नहीं है कि आपको एकदम नई नई साड़ियाँ ही शॉपिंग करके लानी है और तब आप नवरात्रों के नौ दिन में पहनेंगे। तो जैसे भी सामर्थ्य है आप उसके अनुसार विशेष नियमों का ध्यान रख सकते। तो आइए अपने टॉपिक पर आते हैं। तो देखिए, नवरात्र के पहले दिन माता शैलपुत्री का पूजन होता है और इस दिन पीले रंग के वस्त्र पहनना बहुत ज़्यादा शुभ माना जाता है। पीला रंग जो होता है वो खुशहाली का प्रतीक माना जाता है। तो इस दिन आप पीले रंग की साड़ी, सूट या कोई भी ड्रेस आप पहन सकते हैं, जो भी आप कंफर्टेबल हो। उसी के साथ में दूसरा जो नवरात्रा होता है वो माता ब्रह्मचारिणी का होता है। इस दिन ब्रह्मचारिणी माता की पूजा की जाती है और इस दिन जो हमें वस्त्र पहनने चाहिए वो हरे रंग के पहनने चाहिए। हरे रंग में भी कई कलर्स होते हैं तो कोई भी रंग चल जाएगा, हरा होना चाहिए, यानी कि ग्रीन फैमिली से वो कलर होना चाहिए। तो आप साड़ी, सूट या ड्रेस कुछ भी पहन सकते हैं। और उसी के साथ में देखिए, हरा रंग जो होता है वो हरियाली जो होती है वो उन्नति की प्रतीक मानी जाती है। तो इसलिए आप दूसरे नवरात्रि में हरे रंग के वस्त्र पहने। और जो तीसरा नवरात्रा है उस दिन माता चंद्रघंटा का पूजन किया जाता है और इस दिन सिलेटी रंग के जो ग्रे कलर के वस्त्र होते हैं वो हमें पहनने चाहिए। जो जो ग्रे कलर होता है वो हमारे फर्म डिटर्मिनेशन यानी कि दृढ़ता का प्रतीक माना जाता है, यानी कि इस कलर को पहनने से हमारे विचारों में दृढ़ता आती है, हमें सेल्फ कॉन्फिडेंस आता है। तो आप तीसरे नवरात्रि में आप सिलेटी रंग के वस्त्र पहने। चौथा जो नवरात्र होता है इस दिन माता कूष्मांडा का पूजन किया जाता है और इस दिन हमें ऑरेंज कलर के वस्त्र धारण करने चाहिए। जो भी आप साड़ी सूट पहनते हो वो वस्त्र आप धारण करिए। और ऑरेंज कलर जो होता है वो पॉजिटिविटी का प्रतीक माना जाता है, हमारे जीवन में पॉजिटिविटी लाता है। इसी के साथ में पाँचवें नवरात्रि में माता स्कंद माता का पूजन किया जाता है और इस दिन हमें सफ़ेद रंग के वस्त्र पहनने चाहिए। और देखिए, हमारे हिंदू धर्म में सुहागन स्त्रियाँ पूर्णतः सफ़ेद रंग की साड़ी नहीं पहनती हैं, सूट नहीं पहनती हैं, उसमें थोड़ा सा मिक्स कर लीजिए, बॉर्डर रेड या किसी अन्य कलर का हो तो आप उसे पहन लीजिए, नहीं तो आप ऑफ वाइट भी पहन सकते हैं। सफ़ेद रंग शांति का प्रतीक होता है और पवित्रता का भी प्रतीक माना जाता है। छठा नवरात्रा मात, तो माता कात्यायनी का पूजन किया जाता है इस दिन। तो इस दिन हमें लाल वस्त्र धारण करने चाहिए, लाल रंग के वस्त्र धारण करने चाहिए। लाल रंग जो हो, होता है वो एनर्जी का प्रतीक होता है, यानी कि ऊर्जा का प्रतीक माना जाता है। इसी के साथ में सातवां जो नवरात्रा होता है उस दिन माता कालरात्रि का पूजन किया जाता है और कालरात्रि का पूजन हमें नीले वस्त्र पहन करके करना चाहिए। नीला रंग शक्ति का प्रतीक माना जाता है। आठवें नवरात्रि में माता महागौरी का पूजन किया जाता है और इस दिन हमें गुलाबी रंग के वस्त्र पहनने चाहिए। देखिए, चाहे गुलाबी लाइट हो या डार्क हो, कैसा भी हो, गुलाबी फैमिली से होना चाहिए। तो गुलाबी रंग की साड़ी, सूट जो भी ड्रेस आप पहनते हैं वो आप पहन सकते हैं। और गुलाबी रंग जो होता है वो सामाजिक उत्थान, उन्नति का प्रतीक माना जाता है। इसी के साथ में नौवें दिन, नवरात्रि के नौवें दिन हम सिद्धिदात्री माता का पूजन करते हैं और इस दिन हमें बैंगनी यानी कि पर्पल या वायलेट बोल सकते हैं आप, बैंगनी कलर के वस्त्र पहनने चाहिए। बैंगनी रंग जो होता है वो इच्छाओं की पूर्ति के लिए पहना जाता है। दोस्तों, इस इस प्रकार से नवरात्रि के नौ दिन में हम माता के नौ अलग अलग स्वरूपों का पूजन करते हैं। ठीक उसी प्रकार से हमें पूरे नवरात्रों के नौ दिन में नौ रंग के वस्त्र धारण करने चाहिए और आप पहले ही निकाल करके सेट करके रख लीजिए ताकि आपको व्रत पूजन में देरी ना हो, हड़बड़ाहट ना हो बिल्कुल भी। और इस दिन दोस्तों आपको लाल चूड़ियाँ अवश्य रूप से पहननी चाहिए। लाल नहीं तो आप हरी भी पहन सकते हैं क्योंकि माता के दोनों रंग ही बहुत ज़्यादा प्रिय हैं। आपका सुहाग का चूड़ा रखा हो तो आप उसे भी धारण कर लीजिए क्योंकि हमारे हिंदू धर्म में, सनातन में जो भी स्त्रियाँ सुहागन होती हैं वो पूर्णतः श्रृंगार करके ही पूजन करती हैं। तो दोस्तों वीडियो ये थोड़ा भी यूज़फुल लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। और नवरात्रि की बहुत सारी वीडियोस मेरे चैनल पे हैं, उन सभी की प्लेलिस्ट का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में या फिर एंड स्क्रीन पे मिल जाएगा, तो आप उन वीडियोज़ को भी देख सकते हैं। तो मिलती हूँ दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय माता दी।